हलो प्रेंट आज मैं आपको ऐसे कंपोनेंट के बारे में बताने जा रहा हूं जो केवल कमिंस इंजन में लगता और किसी इंजन में नहीं लगता जिसका नाम है सट डाउन वाल और कुछ लोग इसे जो है सट आप वाल भी बूलते हैं इस वाल का क्या फंक्शन है यह कैसे व हाई फ्रेंट अब मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि हमारा सट डाउन वाल कैसे काम करता है इसके अंदर जो है चार कंपोनेंट होते हैं एक तो होता है सट डाउन क्वाल जो 24 बॉल्ट डिसी करेंट से जो है यह एक्चुएट होता है जिस समय हम 20 से आन करते हैं उस समय जो है इसमें 24 बॉल्ट के डी सी बोल्ट आता है उस केस में कोई यह रम जो है इन्रगाइड हो जाती हो और निढट होने होने पर जो हमारा स्प्रिंगाइड ओर वाल्व सलex यह दोनों जो है इस क्वाल सेट चिपक जाते हैं जब चिपक जाते हैं तो हमारा जो सटडाउन का जो हाउजिंग है वहां पे जो आइल की गैलरी है वह ओपन हो जाती है उसी के तुरू हमारा डीजल जो है उपर जाना चाली हो जाता है और वह इंजेक्टर में जाता है जिस अँछील इमगतों अऊसप चैस में जब गयारी और गयलेरी ऊपन हो जाती है उसरीशायटे डीजाल होते हुए हमारा यॉप्र जाता है उपर जा के समय हो जाता है ाब हमें यह देखना है कि हमारे इसमें प्राबल्म आती है अगर समय जैसे हम ने इंजेन श्टार्ट नहीं एक क्रैंकिंम होता है रिसार नहीं हो पता है इसका मतलब अगर खराब हो जाय ՗ा तो इंएज नहीं होगा जिसके वजह से हमारा साथनाइड वाल्व वह अपनी तरफ थीचेगा नहीं नाहीं वो चिपकेगा तो डिजल का हूं महीं पयर्ग केस में हमारा इंज्ञइन सटार्ट नहीं होता है इस case को emergency में अगर हमें चालू करना है तो shut down valve में shut down valve assembly में एक हमारा knob होता है उसको जब हम clockwise घुमाते हैं तो जो salinide valve वो जो होता है वो हमारा पीछे की तरफ चलता चला जाता है पीछे का मतलब है कि जो हमारा shut down coil है coil की तरफ हम उसको mechanical उसको पीछे कर देते हैं जब पीछे कर देते हैं तो हमारा diesel जो है space open हो जाता है उसकेस में हमारा engine start होता है लेकिन इसको जब हम चावी के थूरू अगर बंद करेंगे तो यह हमारा बंद नहीं होगा उसकेस में फिर हमें उस nap को जो है anti-clockwise गुमाएंगे तब जाके वो engine हमारा start बंद हो जाएगा नहीं तो यह बंद नहीं होगा और एक होता है जो हमारा solid net valve पर जो disk है disk हमारा oaring shielded होता है कभी कभी क्या होता है कुछ metal party की जो pump के थूरू निकलते हैं अगर वो हमारे disk valve पे अगर चिपक गए तो उस case में जब हम engine आप तो कर देते हैं लेकिन उदर से slightly हमारे diesel जो है leakage करता रहता है और उस leakage की वज़ा से engine हमारा continuous एक दो मिनट चलता रहता है वो बंद नहीं था उस case में क्या होता कि हम disk valve को निकालकर उसको साप करते हैं अगर उसके जो silder dooring है अगर उसके कोई scratch नहीं आया तो उसे हम साप करके लगा देते हैं तो हमारी यह problem solve हो जागा अगर उसमें अधिक scratch है उस case में हम उस डिस valve को ही बदल देते हैं और यही position हमारा स्टार्टिंग में भी होता है अगर coil हमारा इनर्जाइज नहीं हुआ उस case में भी हम केवल सट्वान coil को ही हम replace कर देते हैं और replace कर देते हैं तो हमारा इंजिन